राजस्तार से खबरों के तरफ बढ़ेंगे राजस्तान में सीयंत की चेहरे की तलास तेज हो गई पाटी की राश्टु एध्योग जेपी नड़ा ने राजस्तान के लिए तीन परवेक्षक नियूट किये जुनका काम राजस्तान में विधायक से राश्शमारी कर दिल्ली आकर रिपोर्ट दिना है राजस्तान में आने वाले अगले दो दिन भारी हलचल भरे हो सकते हैं क्योंकि इन दो दिनों में आलकमान ये तै कर सकता है कि प्रदेश का नया सीयम कौन होगा क्योंकि इस कवायत की पहली सीड़ ही पार कर ली गई है पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष जेपिनड़ा ने बतोर अब्जरवर राजस्थान के लिए परिवक्षकों की न्यूक्ति कर दी रक्षा मंत्री राशुना सिंग राष्ट्री महासच्यू विनोत तावडी राजसभा सांसद सरोच पांडी की न्यूक्ति की गई है इस सभी तीन परिवक्षकों का काम विधायक दल की बैठक में शामिल होना और उनसे रायशुमारी कर दिल्ली आकर रिपोर्ट देना होगा राजस्थान में बीजेपी की जीत के बाद सीयम पत की रेस में पूर्व सीयम वसुंद्रा राजे, बाबा बालकनात, सीपी जोशी और गजेंदर सिंग शेखावत के नामों पर चर्चा हो रही थी हालंकि खबर ऐसी भी थी कि बीजेपी आलकमान नए चेहरों को मौका दे सकता है हालंकि वो कौन हो सकता है, ये अभी तक साफ नहीं है हालंकि इस बीच खबर है कि प्रदेश में सीयम के साथ दो डिप्टी सीयम भी हो सकते है अब परवक्षकों की नियुक्त हो चुकी है, ऐसे में अब सवाल है कि पार्टी का अगला कदम क्या होगा हालंकि प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी साफ कर चुके थे कि जो भी होगा वो विधायक दल की बैठक के बाद ही होगा सूत्रों की मानितों बीजिपी की नए प्लान के तहट तीनों परवक्षक जैपूर जाएंगी परवक्षक विधायक दल की मीटिंग में शामिल होंगे विधायकों से परवक्षक राइश शुमारी करेंगी इसके बाद दिल्ली आकर रिपोर्ट आला कमान को सौपी जाएगी जिसके बाद सीम के चहरे पर आखरी मुहर लगेगी पिछले कई दिन से बीजेपी में सीम फेस को लेकर कवायच जारी है राजस्तान से लेकर दिल्ली तक हलचल तेज है लेकिन जिस तरीके से परवेक्षकों की नियुक्ति हो चुकी है ऐसे में उम्मीद लगाई जा सकती है कि आने वाले दो दिन में ये साफ हो जाएगा कि सीम की रेस में बाजी किसने मारी राजस्तान को लेकर भारती जनता पार्टी ने केंद्रिय परवेक्षकों का एलान कर दिया है हाला कि सीम फेस को लेकर सस्पेंज अभी भी बरकरार है लेकिन पार्टी ने अपने तीन दिगज नेताओं को केंद्रिय परवेक्षक बनाकर राजस्तान भेजा है जिसके पीछे की मुख्य वज़ा है कि निर्विवाद रूप से राजस्तान में विधाई दल की बैठक में भारती जनता पार्टी एक राय बनाए लेकिन देखने वाली बात ये होगी कि क्या ये तीनों दिगजनेता इस पैशकस में सफल साबित होते हैं या नहीं और इंतिजार इस बात का भी है कि आखिरकार राजस्तान का अगला मुख्य मंत्री कौन होगा कैमरा परसन विपिन के साथ लखविर सिंग शेखावत न्यूज एटेन दिल्ली राजस्तान में पूर्ण बहुमत आने के बाद भी अभी तक सीम फेस को लेकर बीजीपी की ओर से कोई नाम सामने नहीं आया लेकिन बीजीपी ने आज तीन परविक्षक नियूट कर दिये हैं और इसके बाद ही विधायक दल के बैठक होगी बीजीपी के प्रदेश रध्यक्ष सीपी जोशी दिल्ली में हैं इस दोरान उन्होंने बैठक को लेकर और सीम फेस को लेकर बड़ा बयान दिया उन्होंने कहा है कि जल्दी विधायक दल के बैठक होगी और सीम मजबूत व्यक्ती बने इसलिए मन्थनज़ारी है सीपी जोशी से बात की हमारे समधाता लखवीर सीग में तीथी नियत हो जाएगी उसके बाद आगे इनी कारवाई होगी मेरा आज आने का मकसद सिर्फ और सिर्फ लोकसवा की कारवाई में भाग लेना अच्छे बहुमत के साथ मेंडेट मिला है बारतिय जन्ता पार्टे को जल्द सरकार का गठन भी हो जाएगा कितने उत्साईत हैं और मुख्य मंत्र किस प्रकार का आने वाला है क्योंकि पिछली पांस साल में काफी आरोप लगाएं विफलता के अशोगलो सरकार पर देखिए राजस्तान की जन्ता ने मोदी जी की गैरेंटी पर विश्वास किया है मैं राजस्तान की जन्ता का भी आभार प्रकेट करता हूँ और राजस्तान की जन्ता की ओर से गरीब बाईयों की ओर से माताओं बैनों की ओर से युवाओं किसान दली तादिवासी हर वर्क की ओर से आदरनी प्रदानमंदी compression का अभार प्रक्रिप करता हूँ कि उनकी आशाओं पर उन्होंने उनकी विश्वास पर उनको पूरा किया और यही विश्वास अटूट विश्वास आदरनी मोदीं जी के प्रती जो है वही guarantee राजस्तान में चली है और उसी पर राजस्तान की जनता तिर आगामी जो कारवाई होगी वो उसके बाद है बादचीत के लिए शुक्रिया थे भारती जंदा पाटी राजस्तान के परदिया शद्यक्षो चितोडगर के सांसत सीपी जोशी जो साथ तोर पर कहा है कि जल्द परिविक्षों को की न्यूकती होगी उसके बाद विधाय शुक्रियू सिंग शेखावत निव्जटीन दिल्ली